हेलो स्टूडेंट्स, मैं Ajeet Shrivastava फिर से आज ऑनलाइन क्लास में उपस्थित हुआ हूँ। स्टूडेंट्स, आज मैं CLASS-8 का GEOGRAPHY का CHAPTER 1 RESOURCES पढ़ाने वाला हूँ। RESOURCES का हिंदी मीनिंग संसाधन होते हैं। First of all we talk about what is the RESOURCES. Anything that satisfies human needs is called a RESOURCES. मनुष्य के आवश्यकताओं को पूर्ति करने वाले सभी चीज़ों को RESOURCES कहते हैं या संसाधन कहते हैं। स्टूडेंट्स, हम लोग इस चार्ट के माध्यम से RESOURCES के क्लासिफिकेशन को समझने की कोशिश करते हैं। RESOURCES को कैसे क्लासिफाइड किया गया है उनको हम लोग वन बाय वन करके समझते हैं। स्टूडेंट्स, सबसे, सबसे पहले हम बोलेंगे कि RESOURCES को बहुत सारे बेस पे बांटा गया है। हम लोग वन बाय वन इसके सभी बेसों को जानते हुए और सबको हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे based on content and source के आधार पे RESOURCES को कितने भागों में बांटा गया है, तो तीन भागों में बांटा गया है। पहला क्या है, नेचुरल RESOURCES, दूसरा ह्यूमन मेड RESOURCES और तीसरा ह्यूमन RESOURCES। इसकी हिंदी मीनिंग को समझते हैं। नेचुरल RESOURCES प्राकृतिक संसाधन, ह्यूमन मेड RESOURCES मानव निर्मित संसाधन, ह्यूमन RESOURCES मानव संसाधन। अगर स्टूडेंट नेचुरल RESOURCES का मीनिंग अगर शॉर्टली समझें तो जो नेचर से प्राप्त होता है, जैसे air and water. Human made RESOURCES को शॉर्टली समझें तो मनुष्य के द्वारा बनाए गए चीज़ों को कह जो हम यूज़ में लाते हैं, जैसे बिल्डिंग, रोड, ये सारे ह्यूमन RESOURCES में आते हैं। अगर ह्यूमन RESOURCES क्या है तो मनुष्य भी एक ह्यूमन रिसोर्स के रूप में प्रयोग में आए जाते, लाए जाते हैं या और यूज़ में हम लोग आते हैं। अपनी नॉलेज का, अपने स्किल का प्रयोग करके हम लोग यूटिलाइज में किसी न किसी RESOURCES के रूप में हम लोग यूज़ में आते हैं। चलिए हम, हम लोग इसके दूसरे बेस की तरफ बढ़ते हैं। RESOURCES की दूसरी बेस की बात करें तो origin, based on origin, origin के आधार पे इसे दो भागों में बांटा गया है RESOURCES को, पहला बायोटिक और दूसरा एबायोटिक, जैविक और अजैविक। प्रीवियस क्लास में हम लोग इसको काफ़ी अच्छे से पढ़े हैं, बट फिर से हम इसको शॉर्टली एक्सप्लेन करते हैं। बायोटिक लिविंग थिंग्स को कहते हैं, plant, for example plants and animals. Abiotics non living things को कहते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर बात करें सॉइल एंड लैंड्स की बात करते हैं। चलिए अब हम लोग RESOURCES के दूसरे, ए, इसके क्लासीफाई, क्लासिफिकेशन की तरफ से बढ़ते हैं। तो बेस्ड ऑन यूज मतलब प्रयोग के आधार पे RESOURCES को फिर दो भागों में बांटा गया है, एक एक्चुअल और दूसरा पोटेंशियल।
अगर एक्चुअल की बात करें तो बीइंग यूटिलाइज इन प्रेजेंट, आज हम लोग वर्तमान में इसे बहुत सारे क्षेत्रों में प्रयोग करने लगे हैं, सभी अलग-अलग रीजन में यूटिलाइज होने लगे हैं। फॉर एग्जांपल में अगर बात करें तो विंड मिल्स। पोटेंशियल का मतलब ही जाता है एक, एक पावरफुल पोटेंशियल। इसको हम लोग शॉर्टली एक्सप्लेन कर सकते हैं कि we have potential, for example uranium. चलिए अब हम लोग नेचुरल RESOURCES को ड्यूरेबिलिटी के आधार पर, ड्यूरेबिलिटी मतलब स्थायित्व के आधार पे इनको दो भागों में बांटा गया है, एक रिन्यूएबल और दूसरा नॉन रिन्यूएबल। रिन्यूएबल का मतलब जो पुनः यूज़ के बाद पुनः फिर से प्राप्त किया जा सकता है या फिर से प्राप्त करने वाला। नॉन रिन्यूएबल का मतलब जो प्राप्त नहीं किए जा सकते हैं या प्राप्त करने में इसे हजारों वर्ष लगते हैं। रिन्यूएबल में एग्जाम्पल की बात करें, फॉर एग्जाम्पल रिन्यूएबल में water, soil and forest etc. अगर हम लोग नॉन रिन्यूएबल के एग्जाम्पल की बात करें, for example coal, petroleum and natural gas etc. तो इस तरीके से हम लोग RESOURCES के सारे भागों को समझे, सारे टाइप्स को समझे, उनके क्लासिफिकेशन को अच्छे तरीके से इस डायग्राम के माध्यम से चले। अब हम लोग सभी डा-, सभी पार्ट को एक, एक इसके एक्सप्लेनेशन की तरफ आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग नेचुरल RESOURCES के डिफिनेशन की तरफ बढ़ते हैं। RESOURCES that are drawn directly from the nature are called natural RESOURCES. वैसे प्राकृतिक संसाधन उसे कहते हैं जो डायरेक्टली नेचर से प्राप्त होते हैं। For example air, water, sunlight and minerals etc. दूसरा है टॉपिक्स ह्यूमन मेड RESOURCES, मानव निर्मित संसाधन। The RESOURCES which are created from the natural RESOURCES resource by the human resource by the human being to produce useful products are known as human made RESOURCES. इसको शॉर्टली समझेंगे कि मानव द्वारा निर्मित संसाधन चीज़ें जिनको हम लोग मानव निर्मित संसाधन कहते हैं, मानव के द्वारा बनाए गए चीज़ों को, जैसे for example buildings, bridge, roads, machinery and vehicle etc, vehicles etc. Next दूसरे पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं, ह्यूमन RESOURCES, मानव संसाधन। इसको शॉर्टली समझें तो human RESOURCES refers to the number and abilities of the people. एक तरीके से शॉर्टली इसको समझे तो मनुष्य भी एक संसाधन है जो हम लोग भी कहीं ना कहीं प्रयोग में आ, आते हैं। फॉर अपने नॉलेज स्किल का प्रयोग हमारा, हमारे नॉलेज का स्किल का प्रयोग जो है RESOURCES के रूप में होता है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, distinguish between renewable RESOURCES and non renewable RESOURCES. Renewable RESOURCES are those which can be get renewed or replenished quickly, such as water, soil, solar and forest.
मतलब शॉर्टली में इसको कह सकते हैं कि वैसे संसाधन जिनको हम लोग दोबारा फिर से प्राप्त कर सकते हैं उसे हम लोग रिन्यूएबल RESOURCES कहते हैं। अब हम लोग नॉन रिन्यूएबल RESOURCES को समझते हैं। Non renewable RESOURCES are those which have a limited stock. Once the stocks are exhausted, it may take thousands of years to be renewed or replenished, such as coal, petroleum and natural gas. इसको शॉर्टली समझते हैं कि वैसे संसाधन जो लिमिटेड स्टॉक्स में है और ये दोबारा फिर से प्राप्त नहीं होते हैं, अगर होते भी हैं तो काफ़ी लंबे थाउजेंड्स ऑफ ईयर लगते हैं। इसके कारण ये हम इसे नॉन नॉन रिन्यूएबल के कैटेगरी में रखते हैं। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, बायोटिक RESOURCES और abiotic RESOURCES। Distinguish between biotic RESOURCES and abiotic RESOURCES. Biotic RESOURCES को समझते हैं, इसके डिस्टिंग्विश को। All those RESOURCES which are obtained from the biosphere and have life are known as biotic RESOURCES. For example, animals, plant and human being, etc. Abiotic RESOURCES को समझते हैं। All those RESOURCES which are composed of non-living things are called abiotic RESOURCES. For example, soil, land and water, etc. Next topic की तरफ स्टूडेंट बढ़ते हैं, रिसोर्स कंजर्वेशन। संसाधन का जो संसाधन है उनका संरक्षण कैसे किया जाए। Using RESOURCES judicially and giving them time to get renewed is called a RESOURCES conservation. Shortly कहें तो हम लोग अपने RESOURCES का विवेकपूर्ण यूटिलाइज करते हैं ताकि वो उनका संरक्षण हो सके और टाइम टू टाइम वो हमें मिल सके, हम उनका फिर से उन्हें प्राप्त कर सके। चलिए नेक्स्ट हम लोग चलते हैं दूसरे पॉइंट की, सस्टेनेबल डेवलपमेंट्स क्या है। तो अगर हम लोग कह रहे हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करें, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करें तो इसका मीनिंग होता है सतत पोषणीय विकास। अब ये क्या होते हैं, चलिए हम लोग इसको मीनिंग को समझते हैं। Balancing the need to use the resource and also conserve them for the future is called a sustainable, sustainable development. कह सकते हैं शॉर्टली कि जो भी मेरे RESOURCES हैं उनको एक तरीके से बैलेंस करना ताकि वो संरक्षण करना, ताकि वो हम अपने फ्यूचर में उनको अच्छे तरीके से फिर से यूज कर सके। अब हम लोग इसके कुछ प्रिंसिपल्स के विषय में जानेंगे। प्रिंसिपल ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट्स क्या है, हमने इनके चार प्रिंसिपल्स को इंडिकेट किए हैं, वन बाय वन करके हम लोग इनको समझते हैं। स्टूडेंट्स, फर्स्ट है we respect and care of all forms of life. Respect and care for all forms of life. अगर बात करें इसकी मीनिंग की तो जीवन के सभी रूपों का आदर और देखभाल करना।
नेक्स्ट दूसरे पॉइंट की बात करें, improve the quality of human life, मानव जीवन की गुणवत्ता को बढ़ाना। नेक्स्ट तीसरी पॉइंट की बात करेंगे, minimise the depletions depletions of natural resources. इस तरीके से प्राकृतिक संसाधनों का जो कम से कम यूज डिप्लेशन करना, इसकी जो है छः प्रकृति संसाधनों के ह्रास को कम से कम करना। नेक्स्ट फोर पॉइंट की बात करें तो enable communities to care for their own environment. इसका ही मीनिंग्स हो गया समुदायों को अपने पर्यावरण की देखभाल करने योग्य बनाना। तो इस तरीके से हम लोग अपने CLASS-8 के CHAPTER 1 GEOGRAPHY का RESOURCES को अच्छे तरीके से हम लोग समझे हैं। स्टूडेंट्स, मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको कहना चाहता हूं कि पहले आप इस टॉपिक को अच्छे तरीके से, इस वीडियो को अच्छे तरीके से देखिए और देखने के बाद आप इसको राइट डाउन कीजिए अपने फेयर कॉपी में। और कोई भी प्रॉब्लम्स होता है या किसी भी टॉपिक्स में आपको डाउट्स है तो उसको कमेंट के माध्यम से आप हमसे पूछिए, कमेंट कीजिए, जिससे मैं आपको रिप्लाई कर सकता हूँ। और एक तरीके से मेरा रिक्वेस्ट ही है कि आप इस वीडियो को देखने के बाद सबसे पहले लाइक भी करें, कमेंट भी करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और इसमें बेल को भी दबाना ना भूलें, क्योंकि अगर आप बेल दबा देंगे तो जब भी मैं वीडियो डालूँगा आपके क्लास से रिलेटेड या कोई भी वीडियो डालता हूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिलेगा और टाइम टू टाइम आपको नोटिफिकेशन मिलेगा, जिससे आप मेरे वीडियो को अच्छी तरीके से देख सकते हैं टाइम टू टाइम और अच्छे तरीके से आप स्टडी कर सकते हैं। चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक्स।